पाँच साल से विधवा का रोल कर रही एक महिला रात को 12 बजे तैयार होती है, पूरा श्रृंगार करती है, लाल साड़ी पहनती है और जब कोई उसे चुपके से देखता है तो खुलता है राज। नमस्कार, मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने Uttar Pradesh के जिला Gonda की सच्ची घटना। यहाँ पर एक महिला जिसके पति की डेथ हुए पाँच साल हो चुके थे और वो कुछ ऐसे हालात में पाई जाती है। ये कहानी एक परिवार की है। परिवार में देवरानी जिठानी तीन होती हैं, यानी कि तीन, एक देवरानी होती है, एक जेठानी होती है और एक बीच वाली बहू होती है और तीन भाई होते हैं, सास ससुर होते हैं। परिवार भरा पूरा है, लेकिन कहते हैं जब समय उल्टा आता है तो कोई कुल में एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसकी वजह से पूरे परिवार को भुगतान करना पड़ता है। वैसा ही इस कहानी में हुआ। इस कहानी में जब लड़ाई होती है घर परिवार में तो अक्सर क्योंकि चार बर्तन जब इकट्ठे रहते हैं तो हर घर में लड़ाई होती है। ऐसा नहीं है कि इस घर में नहीं होती, इस घर में भी ऐसा होता है। लेकिन एक दिन अचानक जब रात को घर में लड़ाई होती है तो ये बहू भागी दौड़ी पुलिस स्टेशन जाती है और जाकर कहती है, साहब मेरे पति को मेरे देवर और मेरे जेठ और मेरे ससुर ने पता नहीं मारकर कहाँ फेंक दिया है, अब तक उसकी डेड बॉडी भी नहीं मिली है और अब मेरी जान के पीछे पड़े हुए हैं क्योंकि जो भी हमारे हिस्से की जायदाद आती थी उसके चक्कर में उन्होंने हमारे साथ ऐसा किया। जिस हालात में वो गई थी उस हालात को देखते हुए, उस लड़की के चेहरे की मासूमियत को देखते हुए थाना इंचार्ज तुरंत एक्शन लेते हैं और तुरंत उसके बताए हुए एड्रेस पर पहुंचकर उसके देवर और उसके जेठ और उसके ससुर को अरेस्ट कर लेते हैं। जब परिवार के तीनों लोगों को अरेस्ट कर लिया जाता है, अब महिलाएं रह जाती हैं। आस पड़ोसी बड़े अचंभे में थे कि आखिरकार वो लड़का गया तो कहाँ गया। इसमें जो लड़का है उसका नाम होता है श्यामकरण और जो लड़की है जो विधवा बनकर रह रही है उसका नाम होता है गुड़िया और इसका जो जेठ होता है उसका नाम होता है श्याम और देवर का नाम होता है अर्जुन और एक का नाम होता है अज्ञात राम। इस तरीके से भरा पूरा परिवार था। इन सभी को जेल में डाल दिया गया और अब वो महिला एक विधवा की जिंदगी जी रही है। कुछ लोग उस पर तरस खाते हैं कि इसके परिवार वालों ने ऐसा क्यों किया, लेकिन जब परिवार वालों को जेल में घर की महिलाएं भी जाकर पूछती हैं कि तुमने आखिर छोटे के साथ क्या किया, रामचरण के साथ क्या किया, तो वो कहते हैं कि सच में हमें खुद को नहीं पता कि आखिरकार वो गया कहाँ। जब लगातार सभी पूछते हैं और माजरा नहीं खुल पाता है, तभी जो जेल में बंद व्यक्ति थे वो कहते हैं कि तुम थोड़ा तो ध्यान रखा करो कि वो किसी से मिलती है, बात करती है या नहीं करती, क्योंकि अब वो अलग-अलग घरों में रहने लगे थे, लेकिन घर सटे हुए थे एक दूसरे से। तभी जब एक बार मिलने के लिए अर्जुन की पत्नी अपने पति के पास जाती है जेल में, तभी वो कहती है कि पता नहीं रात को उसके कमरे से बहुत आवाजें आती हैं। तभी वो कहता है कि तुम कल ध्यान से देखना इस चीज को। तब अर्जुन की पत्नी लगातार उस पर ध्यान रखने लगती है, तो रोज रात को वो किसी से वीडियो कॉल पर बात करती, रात के 12-1 बजे पूरा श्रृंगार करती, लाल साड़ी पहनती और सारी सारी रात सुबह हो जाती थी उसे उससे बात करते करते। जब उसे इस बात का पता चलता है तब अर्जुन और बाकी दो लोगों की पत्नी सास समेत वो सभी पुलिस थाना जाती हैं और जाकर कहती है कि आप पता लगाइए, कुछ ना कुछ चक्कर है, हमारी जो बहू है जो विधवा बनी बैठी है घर में, कुछ ना कुछ खिचड़ी उसी ने पकाई है। जब उन पर दबाव बनाया जाता है पुलिस वालों पर, परिवार की कई महिलाएं जाती हैं, तो अब वो भी तैयार हो जाते हैं इस केस की दोबारा से जांच करने के लिए और वो अब उस जो गुड़िया थी उसकी कांटेक्ट डिटेल्स निकलवाते हैं, क्योंकि अर्जुन की पत्नी ने बताया था। तो वो कांटेक्ट डिटेल जब निकालते हैं तो पता लगता है कि गुजरात से कोई व्यक्ति गुड़िया से लगातार रात के 12-1 बजे से बात करना शुरू होता है और सुबह के 4 बजे तक बात करता है। अब पुलिस ट्रेस करते हुए लोकेशन पहुंच जाती है गुजरात और जब गुजरात में जाकर उस व्यक्ति को पकड़ती है और जब उसका चेहरा देखती है तो पुलिस भी रह जाती है हैरान, क्योंकि वो कोई और नहीं गुड़िया का पति था और पति वहां पर नौकरी कर रहा था और वही उससे रात भर बातें किया करता था। जब आकर गुड़िया से पूछा जाता है तब गुड़िया बताती है कि मुझे ये जायदाद चाहिए थी सारी और इसमें हम दोनों ने मिलकर ये किया था, लेकिन अब मुझे डर सताने लगा था कि कहीं मेरा पति मुझे भूल ना जाए और किसी और के चक्कर में ना फंस जाए, इसीलिए मैं रोज रात को उससे वीडियो कॉल पर बातें करती थी। ये थी लालच की कहानी। इसमें इस गुड़िया ने इतना लालच किया, घर के परिवार के लोगों को जेल तक भिजवाया, जबकि भगवान जिसके नसीब में जो देता है वो उसे मिलता है और भाईचारे में अगर आप रहते हो तो हक सबको सबका मिलता है। अगर आप किसी की चीज पर नियत डिगाओगे तो भगवान आपको सजा जरूर देगा। झूठे केस के आरोप में पति पत्नी दोनों को पुलिस ने जेल में डाल दिया और उन तीनों को साथ में ससुर को और दोनों भाइयों को जेल से बाइज्जत निकाला गया और कोर्ट की तरफ से उनसे, क्योंकि उन्होंने उस लड़की की मासूमियत को देखते हुए ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन ना करते हुए इस केस का खुलासा किया था। एक ऐसी सच्ची घटना हमारे सामने आई जिसने झंझोर कर रख दिया कि क्या परिवार की बहू ऐसा कर सकती है और उसी परिवार का बेटा अपने पिता को जेल भिजवा सकता है, अपने छोटे भाइयों को जिन्होंने बचपन उसके साथ जिया, वो एक महिला के चक्कर में आकर, अपनी पत्नी के चक्कर में आकर ऐसा कर सकता है। लेकिन ये सच्ची घटना है। सावधान रहिए, सतर्क रहिए। मेरा इस कहानी को लाने का सिर्फ और सिर्फ एक ही उद्देश्य था कि कभी-कभी परिवारों में ऐसी घटनाएं भी हो जाया करती हैं, तो अंधा विश्वास किसी पर कर कर ना बैठें, सावधानी से रहें, सतर्कता से रहें। वीडियो अगर जरा भी अच्छा लगा है तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।